हेलो व्यूअर्स, मैं आज आपको दिखाऊंगा ये ये जो प्रिंटर देख रहे हैं आप डिस्प्ले में, ये है Samsung S C X four three two one laser printer. ये मल्टी फंक्शनल प्रिंटर है। तो आप देख सकते हो इसका लुकिंग जो कैसा है, ये लुकिंग इसका अच्छा है। तो ऊपर में जो दिया गया है वो है ए डी एफ। इसकी मदद से आप क्या कर सकते हो, इसकी मदद से यहाँ पे पेपर डाल के आप प्रिंट कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए मिडिल में जो है ये है डिस्प्ले पैनल, ये छोटा सा डिस्प्ले पैनल है। इसमें अगर आपका मैं मैंने पे, कॉपी पेपर स्टैक बाईपास स्टैक यहाँ पे आप चालू कर सकते हो। और नीचे जो दिया गया है ये है पेपर स्टैक, जिसमें आप डेढ़ सौ से भी ज़्यादा या दो सौ के आसपास में भी पेपर रख सकते हो। तो ये एक अच्छी प्रिंटर है, इसका लुकिंग भी अच्छी है, आप कहीं भी इसको सूटेबल कर सकते हो। और यहाँ पे इसका प्राइस लगभग पंद्रह हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये यानी लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास है इसका प्राइस। तो इसका ये जो प्रिंटर देख रहा है, इसका जो स्पीड है ट्वेंटी पेज पर मिनट है। और इसका ड्यूटी साइकिल किसी अदर प्रिंटर से भी ज़्यादा है, क्योंकि ये छोटा प्रिंटर है, laser printer है, तो इसका ड्यूटी साइकिल अब चार हज़ार से ज़्यादा है। एक मंथ में ये चार हज़ार से ज़्यादा प्रिंट कर सकता है। और इसका इंटरनल मेमोरी, इसका अंदर जो इंटरनल मेमोरी दिया गया है वो सोलह एम बी है। और इसमें आप देखिए, इसमें आप क्या कर सकते हो, इसका देखिए फ्रंट कवर कितना अच्छा है। और ये ए फोर डिस्प्ले देखिए, ये जो डिस्प्ले है ये अच्छी डिस्प्ले है। और ये ए फोर में सपोर्ट करता है, A four, B four, B five, B six और एनवलप और कार्ड भी प्रिंट कर सकते हो आप। और यहाँ पे इसको आप ओपन करके इसका आउटपुट ट्रे है, देखिए डिस्प्ले जो इसका है वो आप उठा भी सकते हो और इसको नीचे भी पुट भी कर सकते हो। तो देखिए इसका जो लुक है ये अच्छी क्वालिटी के लुक है। तो बाद में देखिए ये देखिए जो इसका जो पार्ट है, देखिए ये इनर पार्ट है, यहाँ पे फ्यूज़र यूनिट ये यहाँ पे रहता है, फ्यूज़र यूनिट जो होता है वो इसका यहाँ पे रहता है और इसके इसके पास से पेपर गुजर के आउटपुट होता है। तो यहाँ पे अगर पेपर जम जाता है तो यहाँ पे खोल के आप इसको आ, प्री पेपर को जैम को क्लियर कर सकते हो। और ये जो प्रिंटर देख रही हो, इस इस प्रिंटर में आप छः सौ इंटू छः सौ डी पी आई में रेजुलेशन में ये प्रिंट होता है। और ये फास्ट प्रिंट जो देता है, ये आपका फास्ट प्रिंट आपका ये ग्यारह सेकंड के बाद में देता है। और ये डेढ़ सौ सीट से ऊपर भी इस स्टैक में रख जाता है। और इसका जो टोनर कार्ट्रिज है, देखिए आपको दिखा रहा हूँ, ये जो टोनर देख रही है ये बोतल में भी आता है और छोटा सा पैकेट में भी आ सकता है। और यहाँ पे जो देख रहे हैं आप, ये इसका सीसीडी लाइनर, ये सीसीडी लाइनर यहाँ पे रहता है। देखिए आपको दिखा रहा हूँ, ये जो देख रहे हैं आप स्कैनर, इस ये स्कैनर यहाँ पे सीसीडी लाइनर रहता है। तो सी सीसीडी लाइनर अपना कहीं भी खरीद सकते हो। और ये इसका ड्राम है, तो ये ड्राम एक बार रिफिल करने से दस या बारह हज़ार भी चल जाता है। आपका कॉपी करने से करने के ऊपर से ये निर्भर करता है या पेज की क्वालिटी पे भी निर्भर कर सकता है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। और ये जो देख रहे हैं आप, ये है इसका फ्यूज़र यूनिट, ये है इसका फ्यूज़र यूनिट। ये देखिए यहाँ पे आपका पेपर जम जाता है तो यहाँ पे आपको खोल के ये जो रोलर देख रहे हैं आप, सादा सा सफ़ेद सफ़ेद रोलर देख रहे हो, इसको आप साफ़ कर देना तो इसका पेपर जाम भी छूट जाता है। और ये है उसका ड्रम यूनिट, जो मेन उसका पार्ट्स है ये है उसका ड्रम यूनिट। यहाँ पे ड्रम लगा रहता है। यहाँ पे छोटा सा एक इस आ, एक मैग्नेटिक रॉड है, इस रॉड को खोल के आप आसानी से इसको रिफिल कर सकते हो। तो आ, कुल मिला के ये अच्छी क्वालिटी का प्रिंटर है और इसको आप कंप्यूटर से भी कनेक्ट कर सकते हो यूएसबी द्वारा, और आप कॉपी स्कैन प्रिंट भी कर सकते हो। एक साथ में आप नाइन्टी नाइन रू नाइन्टी नाइन जो कॉपी होता है एक साथ में आप प्रिंट कर सकते हो। तो थैंक यू दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर रखिए। Thank you.